जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Indian army, navy, air force और SSC GD के अंतर्गत आने वाली सभी फोर्सेस के मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस। तो चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जो कि मैंने बता चुका हूं आपके लिए, ये मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और आपके सभी एग्जाम्स में बार-बार पूछे जाते हैं। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय ना लेते हुए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, Who was the father of Russian revolution? रूसी क्रांति के जनक कौन थे? ऑप्शंस आपके सामने हैं दोस्तों। तो अगर आपको किसी भी क्वेश्चन का जो है वो अगर आंसर पता है तो आप कमेंट करके जरूर बताया करें। तो रूसी क्रांति के जनक थे दोस्तों लेनिन, ठीक है। तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले मैं आपको बता दूं कि आजकल आप लोगों ने एक चीज़ बहुत अच्छी स्टार्ट की है कि जितने भी क्वेश्चन आप करते हैं या फिर जितने भी क्वेश्चन आपके लिए आते हैं उनके आप स्कोर अपना कमेंट बॉक्स में हमें बताते हैं। तो ये चीज़ मुझे बहुत अच्छी लगी। तो आपसे मैं आज बोल रहा हूँ कि जो बंदे या फिर जो बच्चे वीडियो को देखते हैं और लास्ट में आपको ये बताना है कि आपके पंद्रह में से कितने क्वेश्चन आपको ऑलरेडी आते थे, ठीक है। आज इस चीज़ की शुरुआत करते हैं और आज से आगे हमेशा आपको हर वीडियो को देखकर बताना है कि आपने कितने क्वेश्चन पंद्रह में से सही किए। तो क्वेश्चन नंबर टू है आपका, भगवत गीता किसके द्वारा लिखी गई थी? Bhagavad Gita was written by, तो भगवत गीता के लिए लिखा था दोस्तों वेद व्यास ने, ठीक है। तो ऑप्शन ए यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री, सत्यमेव जयते शब्द कहाँ से लिया गया है? The word Satyameva Jayate is taken from, तो सत्यमेव जयते जो वर्ड लिया गया है दोस्तों वो लिया गया है मुंडका उपनिषद से। तो ऑप्शन डी क्वेश्चन नंबर थ्री का करेक्ट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फोर, अर्थशास्त्र पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई थी? The book Arthashastra was written by, ठीक है। ऑप्शंस आपके सामने हैं। तो अर्थशास्त्र के रचयिता हैं दोस्तों चाणक्य। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट होगी कि वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को दोस्तों के साथ में शेयर जरूर कर देना। अगला क्वेश्चन है हमारा, रामायण के लेखक कौन थे? Who was the author of Ramayana? तो रामायण किसने लिखी थी दोस्तों? वाल्मीकि ने। तो ऑप्शन डी यहाँ पर आपका सही आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number six. Question number six है दोस्तों, Mahabharat was written by, Mahabharat किसके द्वारा लिखा गया था? तो दोस्तों महाभारत लिखा गया था वेद व्यास के द्वारा, ठीक है। तो ऑप्शन सी यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। अब दोस्तों आपका मैं एक कंफ्यूजन दूर कर देना चाहता हूँ। देखिए रामायण, महाभारत और भगवत गीता, इन्हीं तीनों में से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसके अलावा आपके पास में कोई भी क्वेश्चन आपको देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है, इस टाइप का। तो दोस्तों रामायण किसने लिखी थी? वाल्मीकि ने। और भगवत गीता और महाभारत किसने लिखा था? वेद व्यास ने, ठीक है। तो याद रखना, रामायण लिखी थी वाल्मीकि ने और भगवत गीता और महाभारत लिखा था वेद व्यास ने, ठीक है। यहाँ पर बिल्कुल आपका क्लियर हो गया होगा, मैं उम्मीद करता हूँ। आप चलते हैं इसी के साथ अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर सेवन। एलिफेंटा की गुफाएं स्थित हैं। ऑप्शंस आपके सामने हैं दोस्तों। तो एलिफेंटा की जो गुफाएं हैं, केव्स हैं, वो कहाँ पर हैं? एलिफेंटा की गुफाएं हैं दोस्तों महाराष्ट्र में, ठीक है। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number eight, in which place did Gautam Buddha give his first sermon? ठीक है, गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश किस स्थान पर दिया था? तो दोस्तों गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश दिया था सारनाथ में। तो ऑप्शन सी क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों, question number nine. Nine number question है आपका, निम्नलिखित में से किसे सेल का पावर हाउस भी कहा जाता है? Which among the following is also called the the power house of cell? तो दोस्तों पावर हाउस ऑफ सेल कहा जाता है माइटोकॉन्ड्रिया के लिए, ठीक है। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर टेन। दस नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई थी? तो दोस्तों in which year the RBI यानी कि Reserve Bank of India was established. तो भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना हुई थी दोस्तों एक अप्रैल 1935 को। तो यहाँ पर ऑप्शन सी आपका सही होगा, ठीक है। डेट थी दोस्तों एक अप्रैल 1935। ओके, चलिए अब चलते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, question number eleven. Which was the first state in India to be formed on the basis of language? भाषा के आधार पर बनने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा था? तो दोस्तों भाषा के आधार पर बनने वाला भारत का पहला राज्य था आंध्र प्रदेश, जो कि एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन के लिए गठित हुआ था, ठीक है। तो ऑप्शन बी यहाँ पर आपका सही आंसर होगा।
अब चलते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। और क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है दोस्तों, निम्न में से कौन सा ब्लू शहर के नाम से जाना जाता है? निम्न में से ऐसा कौन सा शहर है जो ब्लू सिटी के नाम से जाना जाता है? Which city is known as blue city? ठीक है, तो दोस्तों इस क्वेश्चन का तो सही आंसर है आपका ऑप्शन बी जोधपुर। जोधपुर के लिए ब्लू सिटी के नाम से जाना जाता है। उसके बाद में आता है दोस्तों, अगर आपके एग्जाम में आता है पिंक सिटी यानी कि गुलाबी शहर, तो पिंक सिटी कहा जाता है दोस्तों जयपुर। ठीक है, तो जयपुर और राजस्थान दोनों ही, सॉरी जयपुर और जोधपुर दोनों ही राजस्थान में है। जयपुर ब्लू सिटी और जयपुर, सॉरी जोधपुर ब्लू सिटी और जयपुर पिंक सिटी के नाम से जाना जाता है। अब आता है दोस्तों यहाँ पर, अब आता है यहाँ पर बैंगलोर। ठीक है, तो बैंगलोर के लिए दोस्तों हम सिलिकॉन वैली और इलेक्ट्रॉनिक सिटी के नाम से भी जानते हैं। यहाँ पर एक ऑप्शन जो है वो मुझसे गलत हो गया है, इसके लिए मैं सॉरी कहना चाहता हूँ। इस ऑप्शन को एक्चुअली मैंने आपके लिए चूज़ किया था, इसीलिए थोड़ा सा इसमें गड़बड़ हो गया। यहाँ पर मैनचेस्टर नहीं है दोस्तों, यहाँ पर मैं ऑप्शन डाल रहा था अहमदाबाद, जिससे आपको ये बता सकूँ कि भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है, अहमदाबाद के लिए कहा जाता है। तो गलती से मुझसे यहाँ पर मैनचेस्टर टाइप हो गया, आप यहाँ पर अहमदाबाद कर लीजिए और जो पीडीएफ इसके अपलोड करूँगा उसको मैं सही करके अपलोड कर दूंगा। ठीक है, चलिए तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का आप उम्मीद करता हूँ आंसर समझ गए होंगे, जोधपुर। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन। थर्टीन नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, दयानंद सरस्वती किस समाज के संस्थापक हैं? Dayanand Saraswati is the founder of which Samaj? तो दोस्तों दयानंद सरस्वती किस समाज के संस्थापक हैं, जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए। तो ये हैं दोस्तों आर्य समाज के संस्थापक, यानी कि ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। अब चलते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। और क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है दोस्तों हमारा, Who was the first speaker of Lok Sabha? Lok Sabha के प्रथम वक्ता कौन थे? ठीक है, तो लोकसभा के प्रथम वक्ता यानी कि स्पीकर थे दोस्तों जीबी मावलंकर। तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। इनका पूरा नाम था गणेश वासुदेव मावलंकर। अब चलते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन और आज की वीडियो का last question. Vasco da Gama was a, Vasco da Gama थे फ्रांसीसी, इटालियन, पुर्तगाली और ब्रिटेन। तो दोस्तों वास्को डी गामा थे एक पुर्तगाली, यानी कि ये पुर्तगाल के रहने वाले थे। तो यहाँ पर ऑप्शन सी आपका एकदम करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, और समुद्र के रास्ते भारत पहुंचने वाले वास्को डी गामा प्रथम व्यक्ति थे। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। आज की वीडियो में ओनली फिफ्टीन क्वेश्चंस और आपकी ये आंसर की है। आप इस वीडियो की पीडीएफ फाइल को बिल्कुल फ्री में हमारे Telegram Group, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहां से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलिए कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।